अनुशिलने प्रस्ण एक नीम्न प्रस्ण के उत्तर दिजिए प्रस्ण का राणा प्रतब सवरे होते ही क्या करते थे उत्तर राणा प्रतब सवरे होते ही कबच पहन कर हाथ में तलवाले कर अगबडी बाध्षाही फौस से योद करने को निकल परते थे प्रस्नका चेतक के रूप गुण का बर्णन कीजिए उत्तर चेतक घोडा का शरीर गठा हुआ वार चमचमाता स्याम रंका था वा किसी वीर से कामना था वा बहुत ही समस्दर और वफादर घोडा था वा भी जैसे यद वीद्दा जानता था दुश्मन की हर चाल को वा पहचान लेता था एन बक्त पर वा ऐसा उचलता की दुश्मन का वार खाली जाता राण में उसने कई वार राणा की जान बचाई थी राणा उस पर सवार होते तो वा बहुत खुश होता प्रस्नगा हल्दी घटी में विये युद का बर्णन कीजिए मुगल समरट अकबार मेबार के राजपूत राजा राणा प्रताफ सिंग को अपने कबजे में करना चाता था इसलिए राणा प्रताफ सिंग और अकबार के बीच हल्दी घाटी के सोक्री पहाडी गली में युद हुआ था लड़ाई के मैदान में राणा का प्रान प्यारा साथी था उनका घोडा चेतक अपने मुठी वर सैनिक को लेकर राणा विशाल मुगल फॉज के खिलाप हल्दी घाटी के युद में उत्रे जहाजद सलिम पर राणा बरी फूर्ती से हमला किया सलिम की हाथी मरा गया लेकिन बबच गया मुगल फॉज चिट्टिओ की भाती राणा के आक्रमन राणा को अक्रमन किया सलिम की फॉज राणा पर अंधिसी तूट पड़ी राणा का तलवार भी फसल कटने लगी अंगिनत स्यानिक मारे गए, मुगलों ने राणा को घेर लिये और राणा बिलकूल अकले पड़ गए, उन पर कोई चोटे आई, लेकिन राणा पिछे नहीं हटे यद में राणा के सीर पर मुगूट को देखकर मुगल फॉज उन पर आक्रमन करते थे, राणा बोड़ी तरह से घायल हो गए थे दूर से राणा प्रतप के हालत देकर जाला वेर मनना राणा के तरब झपटे और राणा से उनके मुगूट छीन कर अपने सीर पर पहन लिया जाला वेर मनना राणा को अपने जान बचाने को कहा, जाला वेर मनना वर राणा की पास्चित से चेतक अंदज लगा लिया की राणा बुरी तरह से घायल है अचनक चेतक राणा की जान बचाने के लिए उनको रन सित्रफ से दूर लेकर बेच्शा भागा चेतक की छाती में तलवा भोग दिया गया था लेकिन बहुत खूत की जान की परवा ना करके राणा की जान बचाई और आखिर में राणा के सामने ही चेतक ने दम तड़ दिये राणा प्रतप अपने प्रान प्यारा घोड़ा चेतक के मृत्य होने पर बहुत रोये राणा का भाई सक्ति शिंग दूर से बसाप देख रहा था अर बो मुगलो के साथ था लेकिन जाला और चेतोक की देशप्रेम देखकार उसे भहुत पस्चताफ हो आशक्ती शिंग राणा पे राणा के पेरों में पड़कार राणा से माफी मंगी दोनों भाई फुट-फुट कर रोने लगी राजपुती सान बचाने के लिए चेतोक का नाम भी अमर हो गया हल्दिगाट का युद इस प्रकार का था प्रस्न घळ, युद में प्रताप ने क्या क्या? उत्तर यद में प्रताप अपने माथे पर चुटकी भर धूल लगाया और अपने मात्रो भूमी को प्रणाम किया अपने मुठी भर स्याणिक को लेकर और प्रान प्यारा घोडा चेतक पर सबर होकर राणा प्रताप अपुर भीरता से विशाल मुगल फौस का सामना किया राणा ने मुगल वाथ्षा सलिम पर बड़ी फूर्ती से हमला किया और उसके हाथी को मार गिडाया योद में राणा प्रताप की तलबार फशल कटने लगी और अंगिनत सर्निक मारे गए प्रास्ना उन चेतक प्रताप को लेकर कैसे भागा उत्तर चेतक प्रताप को लेकर बेताशा भागा मानोबा एसा कूद रहा था जैसे कभी नहीं कूदा प्रास्ना च्या राणा चेतक की मौद से क्यों दुखी विये? उत्तर चेतक राणा का प्रान प्यारा घोडा था बहुत ही समसदार वीर और पफादर था उसने कई वर राणा की जान बचाई थी हल्दिघाट यद्दे में भी ब राणा का सबसे बड़ा साथी था और वो खूद घायल होते हुए भी राणा की जान बचाई फिड आखिर में अपनी प्रान कुरवान कर दी इसलिए चेतक की मौत से राणा दुखी हुए प्रस्णचा चेतक का नाम क्यों अमर हुआ उत्तर आपने वीर्ता समस्दारी और पफादारी के लिए चेतक का नाम अमर हुआ उसने अपने प्रान बली देकर राणा सिंग की जान बचाई और साथ साथ राजपूती सान बचाई हमेशा के लिए चेतक मनुष्य के साथ पालतु जानवर का सच्चा प्यार का निदर्शन छोड़ गया जिसके कारण चेतक का नाम अमर हुआ प्रस्नजा आज चेतक के मुर्तिया कहा कहा मिलती है पुत्तर आज राजस्थान के चौक चोड़ा है रास्ते भावन सब पर चेतक के मुर्तिया खड़ी है प्रस्न ज्या शक्ति सिंग को किसने वर क्या शिक्षा मिली वुत्तर शक्ति सिंग को जाला वर चेतोक से सच्चा देश प्रेम की शिक्षा मिली प्रस्न दो इस प्रस्नों का जबाब एक या दो बाईकों में दीजिये प्रस्न का राणा प्रताप का जीवन कैसा था वुत्तर, राणा प्रोतप का जीवन ही रान शित्र था, ना तो वो कभी संगराम से डरते थे, ना उनके बीर सर्णिक ही प्रस्ण खा, लडाई में राणा का साथी कौन था? वुत्तर, राणा का प्रान प्यारा घोडा चेतक लडाई में उनका साथी था और लड़ाई में राणा का प्रान प्यारा घोडा चेतक राणा का साथी था प्रस्णगा चेतक युद के मेदान में क्या करता था उत्तर, चेतक यत के मेदान में दुश्मन की हर चाल को पैचान लेता था और येन वक्त पर ऐसा उचलता की दुश्मन की वार खाली जाता प्रस्ण घा, चेतक देखने में कैसा था? उत्तर, चेतक का शरीर गठा हुआ और उसका शरीर चम-चमता हुआ स्यम रंका था प्रस्ण गोड़े का हुशियर होना क्यों जरूरी है? उत्तर, राणा का घार चेतक बहुत ही समस्दार वेर और वफादार था राणा उस पर सबार करते थे वो बहुत खुश होता इसलिए घोड़ा का हुशियर होना जरूरी है प्रस्ण गोड़े का घार चेतक की पीट थपथपाई तो उसने क्या जबाब दिया? उत्तर, राणा ने चेतक की पीट थपथपाई तो उसने वे जबाब दिया कि राणा मेतो तुम्हें लेने को हर्दम तेयार हुँ प्रस्ण च्छा, जाला बीर ने मुकूट अपने सीर पर क्यों रखा? उत्तर, हल्दिघाट योद में राणा के सीर पर मुकूट को देखकर मुगल फोज उन पर आक्रामन करते थे राणा बुरी तरह से घायल हो गये थे और उनका बचाने के लिए जाला बीर ने मुकूट अपने सीर पर रखा प्रस्ण च्छा, प्रतप की तलवार फशल करत रही थी, इसका क्या मतलब है? उत्तर प्रताप की तलवार फशल कट रही थी इसका मतलब है प्रताप तेजी तलवार चला कर दुश्मानों को मार्ग गिराते थे प्रस्ण ज्या मानना ने प्रताप से चले जाने को क्यों कहा उत्तर हल्दिगाट व्यद में प्रताप को बहुत गहरे चोट लगी थी मानना चाते थे कि प्रताप अपनी जान बचाए प्रताप रहेंगे तो उनकी लढ़ाई जारी रहेगी इसलिए मानना प्रताप से चले जाने को कहा प्रताप निया राना चेतक को क्यों रोक रहे थे उत्तर प्रती की जान बचाने के लिए चेतक उनको रनशित्रों से दूर लेकर बेताशा भागा प्रताप को लोग कही भगाड भगोड भगोडाना समझे इसलिए राना चेतक को रोक रहे थे प्रस्नट चेतक क्यू भागा? उत्तर हल्दिखाट यद में प्रताप को बहुत गहरी चोट लगी थी प्रताप की जान बचाने के लिए चेतक उनको रनशित्रों से दूर लेकर बेतासा भागा प्रस्नट चेतक क्यू गिर पड़ा? उत्तर चेतक की छाती पर तलवार भोग दिया गया था और वहा से खून की धारा बेहरे थी इसलिए चेतक गिर पड़ा प्रस्नट शक्तिशिंग प्रताप के पाओ क्यू पड़ा? उत्तर शक्तिशिंग राणा का भाई होते हुए भी मोगलों के साथ था हल्दिघाट योधो में जाला वार चेतक के देश प्रेम देखकर शक्तिशिंग को अपने देश रोही काईयों के लिए पच्टावा हुआ इसलिए भप्रताप के पाओ पड़ा तिन सही बिकल्प चुनकर लिखिये कराणा प्रताप का साथी कौन था ग्यान संग्राम पुजा बरतलाप इसका सही अंसर है डवल आई संग्राम प्रस्नका प्रताप ने कहा प्राम दूंगा पर मुप्त करूंगा किस से? चेतक, दिश्मन, मेर, सकति सिंग इसका सही अंसर है डिपल-imeर प्रस्नका चेतक ने क्या फड़फलाए हाथ, पूच, कान, पीठ इसका सही जबाव है डिपल-I कान, प्रस्नका सलिम का क्या मारा गया घोडा, कुत्ता, चेतक, हाथी, इसका सही जबाव है आई भी हाथी प्रस्ना हुआ कौन प्रतप के पाव पर गिरा सलीम अगबर सक्तिशिंग चेतक इसका सही जबाब है ट्रिपल आई सक्तिशिंग भाशा कारियो प्रस्ना एक इन सब्दों के लिंग बताईए शब्द लिंक यद्ध पूलिंग जंग स्त्रिलिंग लड़ाई स्त्रिलिंग संग्राम पूलिंग जीवन पूलिंग सेनिक पूलिंग कवच पूलिंग तलवर स्त्रिलिंग मुकबला पूलिंग कबजा पूलिंग जान स्त्रिलिंग फाज स्त्रिलिंग शेन स्त्रिलिंग प्रतिग्या स्त्रिलिंग दे स्त्रिलिंग शड़िड पूलिंग हालत स्त्रिलिंग पिट स्त्रिलिंग गर्दन स्त्रिलिंग जीव स्त्रिलिंग दो बचन बदलिए घोड़ा आदमी लड़ाई आँक कान घाव कबज घोड़ा घोड़े आदमी आदमी लड़ाई लड़ाईया आँक आखे कान कान पाव पाव कवच कवच नमबर तिन समार अर्थी सब्द लिखिये यद्ध जंग लड़ाई संग्राम फोज सेन पल्टन सन्य जान प्राण जीवन जिन्देगी वक्त काल समय वेला प्रतिग्य प्राण सपत स्वगंध घाव जक्म स्विर्थ चोट छाती सीना वक्ष उर प्रस्ण चार का विभाग के विशेशन सब्दों को खा विभाग के सेंग्या सब्दों से जड़िये का विभाग खा विभाग खाली वर गठा हुआ शरीर हर चाल एन बक्त विशाल सेना मेरी गर्दन अनगिनत सेनिक बादशा फोज प्रस्ण पांच निमन लिखित बाइकों में एक एक सर्ब नाम है उनको छाट कर लिखिये का उन पर कोई चोट आई उन शर्ब नाम है उन खा आप रहेंगे तो लड़ाई चलती रहेगी इसमें शर्ब नाम है आप गा में काफी हूँ शर्ब नाम में गा उन्हा ने बड़ी फूर्ती से हमला किया शर्ब नाम उन्होंने वा बेत्षा भागा शर्ब नाम व छा निमन लिखित सब्दों में से संग्हाओ को चाटिए लड़ाई खाली लोहा दुश्मन खूज घोड़ा मूर्ती विर्ता बोला के साथ उनके हुक गठा प्यारा प्राण भाई गर्दन मेरी संग्हा है इसमें से संग्हा कौन-कौन होगा कौन-कौन वड़ लोहा दुश्मन घोड़ा मूर्ती विर्ता प्राण भाई गर्दन ये सब संग्हा है प्रस्ण साथ कौस्ठक में से सहीष पर शर्क चुनकर शुन्य स्थान भरिये नेको से के लिए में का प्रताफ डैस प्रतिग्या की थी खा बो किसे वीर डैस कम ना था वो किसे वीर से कम ना था गा राण में उसने राजा की जान बचाई थी गा बो राणा को लेकर बेद शा भागा मैं भी बक्त के लिए जान दूँगा जानिये इन बाइकों को देखिए करता के साथ ने बिभगती लगी है तो बाइकों कैसे बदल जाते हैं क्रिया करता के अनुशार नहीं चलती ने भूतकाल में ही प्रयुक होता है राणा ने प्रतिग्या की थी उसने राणा की जान बचाई राणा ने चेतक की पीर्थप्थपाई मानना ने प्रताप की बुरी हलत देखी उन्होंने फूर्ती से हमला किया चेतक ने दम तर दिये चेतक ने मेरी आँखे खोल दी इन विशश कथवनों को मुहाबरोको शिक्षक समझादी लोहालेना जान बचाना पीर्थप्थपाना दम तर देना लोहालेना शहस्पुर्भक मुकावला करना जान बचाना मार्ने से बच्चिना या मुसिवत से पीछा छुडाना पीर्थप्थपाना सावाशी देना दम तोर देना अन तीम साज लेने